दोस्तों 2023 में किसी भी उम्र के व्यक्ति का birth certificate online बनना शुरू हो गया है। मात्र दोस्तों पाँच मिनट में आप birth certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल फोन से या फिर लैपटॉप से। इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा, जिसमें दोस्तों मात्र छह दिन का समय लगेगा। छह दिन में दोस्तों आपका birth certificate बनकर रेडी हो जाएगा। तो कैसे अप्लाई करना है, क्या है पूरा प्रोसेस जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना।
दोस्तों online birth certificate बनाने के लिए आपको सबसे पहले india.gov.in के आधिकारिक पोर्टल को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर टाइप कर लेना है birth certificate. जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए, टाइप करने के बाद आपको सर्च के बटन पर क्लिक करना है। अब जिस जिस स्टेट में दोस्तों online birth certificate बनाया जाता है उसका नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर आपके स्टेट का यहाँ पर नाम नहीं दिया गया है तो ऐसे में आपको नेक्स्ट पेज पे आ जाना है। नेक्स्ट पेज पे दोस्तों आपके स्टेट का नाम दिख जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप सिंपली birth certificate के आगे अपने स्टेट का नाम भी टाइप कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए बिहार टाइप कर लेता हूँ, birth certificate बिहार, आप देख लीजिए, ठीक है। इसे हम सर्च कर लेते हैं। सर्च करेंगे तो पहले ही नंबर पर यहाँ पर आ गया है apply for birth registration Bihar, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अप्लाई फॉर बर्थ रजिस्ट्रेशन आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। ओके के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आप देख लीजिए, यहाँ पर दिया गया है कितने दिन में दोस्तों आपका जो birth certificate है वो बनकर रेडी होगा। तो यहाँ पर साफ साफ इन्होंने मेंशन किया है छह दिन लगेगा आपका जो birth certificate है वह बन जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर पूरा प्रोसेस देख सकते हैं। अब आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों आपको ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों birth registration and issue certificate का जो फॉर्म है ये खुलकर आ जाएगा, जैसा कि यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं। अब इस फॉर्म को आपको फिलअप करना है। कैसे फिलअप करना है देख लीजिए। सबसे पहले आपको अपना प्राइमरी लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका प्राइमरी लैंग्वेज है, हिंदी या फिर इंग्लिश, इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अपना सेकेंडरी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर भी इंग्लिश हिंदी दिया गया, आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर मेन चीज आता है टाइप ऑफ सर्विस, आप यहाँ पर देख लीजिए। इसमें दोस्तों आपको यह देखना है कि जिसका birth certificate बना रहे हैं उसकी आयु कितना है, उम्र कितना है। अगर एक साल से अंदर है तो ये पहला वाला जो ऑप्शन दिया है इसे आपको सेलेक्ट करना है। लेकिन अगर एक साल से ज़्यादा के एज वाले का birth certificate बना रहे हैं तो आपको ये सेलेक्ट करना है। जैसे कि अठारह साल, बीस साल, पच्चीस साल है तो ऐसे में आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, दूसरा वाला, ठीक है। तो ये आपको ध्यान से सेलेक्ट कर लेना है। अब जो डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से दोस्तों आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। नीचे आपको दिन में टाइप कर देना है कितना दिन हो गया है जन्म हुए। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको अपना एज टाइप कर देना है। यहाँ पर फर्स्ट नेम टाइप करना है, यहाँ पर मिडल नेम टाइप करना है, यहाँ पर लास्ट नेम टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर पहला नाम आपको हिंदी में टाइप कर देना है।
उसके बाद जो आपका मिडल नेम है उसे हिंदी में यहाँ पर टाइप कर देना है, जो लास्ट नेम है उसे हिंदी में यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपका ई I D number है तो यहाँ पर टाइप कर दीजिए, नहीं तो ये कॉलम आपको छोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद अगर आपके पास आधार नंबर है तो यहाँ पर दोस्तों आपको आधार नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से नीचे चले आना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जाता है प्लेस ऑफ बर्थ, जहाँ पर दोस्तों आपका जन्म हुआ है उसका पूरा का पूरा डिटेल एड्रेस वगैरह आपको यहाँ पर फिलअप कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपसे पूछा जाता है डॉक्यूमेंट, ठीक है, कुछ डॉक्यूमेंट के बारे में यहाँ पर आपसे पूछा जाता है तो इसे आप अपने हिसाब से एक्सेप्ट एंड रिजेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर फादर इंफॉर्मेशन पूछा जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने पिताजी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दे देना है, ठीक है, उनका नाम, उनका पूरा का पूरा डिटेल यहाँ पर टाइप करना है। फिर नीचे आपको अपने माताजी का पूरा नाम डाल देना है, पूरा जो उनका डिटेल है, Aadhaar number, mobile number, first name, last name, सब कुछ यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे एड्रेस पूछा जाता है, जब आपका जन्म हुआ था तो उस समय आपका जन्म कहाँ पर हुआ था वो पूरा का पूरा आपको अपने माता पिता का जो एड्रेस है उसे टाइप कर देना है। अगर आपका जन्म आउट ऑफ इंडिया हुआ था तो आपको ये आउट ऑफ इंडिया सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको नीचे चले आना है। यहाँ पर आपसे आपके माता पिता का स्थायी पता पूछा जाता है, यानी कि परमानेंट एड्रेस। तो आपको यहाँ पर अपना जो परमानेंट एड्रेस है उसे पूरा फिलअप करना है। फिर नीचे आना है, यहाँ पर आपसे कुछ इंफॉर्मेशन पूछी जाती है जिसे आप यहाँ पर रीड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। काफ़ी सिंपल है इस फॉर्म को फिलअप करना, तो आपको यहाँ पर पूरा डिटेल डाल देना है। उसके बाद यहाँ से आपको नीचे चले आना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने माता का जो टाउन विलेज का नाम है उसे पूरा का पूरा यहाँ पर बता देना है। ये तो आसानी से आप कर ही सकते हैं ना, तो ये आपको पूरा का पूरा यहाँ पर डिटेल मेंशन करना है। नीचे आपको आपके माता और पिताजी के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन पूछा जाता है तो उसे आपको यहाँ पर फिलअप कर लेना है, जैसे कि परिवार का धर्म, पिता ने कितना शिक्षा ग्रहण की है, माताजी का जो शिक्षा का स्तर है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर पूछी जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपको अदर इंफॉर्मेशन पूछा जाता है तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें बता देना है, जैसे कि जन्म के समय माताजी की उम्र कितनी थी, शादी के समय माताजी की उम्र कितनी थी, डिलीवरी के समय माताजी की उम्र कितनी थी, ये सारी की सारी जो क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जाता है, तो ये आपको अपने हिसाब से रीड करना है और यहाँ पर फिलअप कर लेना है। ये सब जैसे दोस्तों आप यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से नीचे चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपसे सेल्फ डिक्लेरेशन मांगा जाता है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने बारे में कुछ मेंशन कर देना है, डिटेल डाल देना है अपने नाम के साथ साथ, ठीक है। ये सब होने के बाद आपको I agree के बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप पूरा फॉर्म फिलअप कर लेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट का बटन देखने को मिलेगा। अभी फिलहाल सबमिट का बटन नहीं है क्योंकि हमने पूरा फॉर्म फिलअप नहीं किया है, ठीक है। फिलअप करने के बाद यहाँ पर सबमिट का बटन आएगा, उसके ऊपर क्लिक करके आपको पूरा फॉर्म को सबमिट कर देना है।
उसके बाद दोस्तों आपको छः दिन का इंतजार कर लेना है। छः दिन बाद दोस्तों आपका जो birth Certificate है वह बनकर आपका जो एड्रेस है उस पर आ जाएगा और जब आप इसे सबमिट करेंगे तो आपको एक रिसीविंग भी मिल जाएगा, तो उसे आपको संभाल कर रख लेना है। तो इस प्रकार दोस्तों आप जो है birth Certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जरूरी बात यह है कि हर एक स्टेट में दोस्तों ऐसी सुविधा नहीं होती कि हर एक स्टेट में online birth certificate के लिए अप्लाई कर सके। कई कई स्टेट में दोस्तों आज भी जो है Birth Certificate ऑफलाइन बनाया जाता है, तो आपको चेक कर लेना है। अगर आपके स्टेट में ऑनलाइन हो रहा है तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, अगर ऑनलाइन नहीं हो रहा है तो ऐसे में आपको ऑफलाइन ही बनवाना पड़ेगा। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.